हेलो दोस्तों, अगर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो सबसे पहले मेन आपका लक्ष्य होना चाहिए कि आपको थ्योरी कंप्लीट करनी चाहिए। दोस्तों, मैं जो वीडियो बना रहा हूँ आपके पाँच से छः मिनट के मेरे वीडियो होते हैं और उसमें मैं आपको पूरी थ्योरी का नोट्स दे देता हूँ। मैं ctet july 2023 से रिलेटेड मैंने वीडियो बनाए हैं, मैंने शैशवावस्था, बाल्यावस्था और जीन पियाजे, वाइगोत्स्की और कोहलबर्ग पे वीडियो बना दिए हैं, जो कि आपके अच्छे खासे नंबर कवर कर सकते हैं। अगर आपने थ्योरी पढ़ रखी है तो आपको प्रैक्टिस सेट लगाने में भी, भी मज़ा आएगा। दोस्तों, वीडियो को स्किप मत कीजिए और वीडियो में पाँच छः मिनट का वीडियो आप बड़े से बड़े वीडियो एक एक दो दो घंटे के वीडियो देख डालते हैं तो आप आपको इस पाँच से छः मिनट के वीडियो पे समय देना चाहिए और आपको पूरी थ्योरी मिल जाएगी। यहाँ से आप देख सकते हैं कि आप प्रैक्टिस सेट लगाएंगे तो आपको कितना फ़ायदा होगा। चलिए हमारे वीडियो में जान लेते हैं क्या कुछ है। अगर चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। दोस्तों, थोड़ा सा मोटिवेशन हमें भी मिलेगा। चलिए जान लेते हैं क्या कुछ है हमारे वीडियो में। तो यहाँ पे हम पहले बात करेंगे समावेशी शिक्षा की। समावेशी शिक्षा एक ऐसा टॉपिक है जो आपके ctet एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और आजकल जो समावेशी inclusive education है इसका ज़्यादा महत्व दिया जाता है। तो ये भी हम मैंने समावेशी शिक्षा का वीडियो मैं ये दे रहा हूँ। इसके बाद में आरटी और एनसीएफ और new education policy से रिलेटेड आपको पाँच से छः मिनट के वीडियो में आपको नोट्स प्रोवाइड कर दूंगा। तो चलिए दोस्तों, inclusive education के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पे inclusive education यानी समावेशी शिक्षा, ऐसी शिक्षा जिसमें सभी तरह के बच्चों यानी दिव्यांग, सामान्य, प्रतिभाशाली, कमज़ोर <coughs> सॉरी दिव्यांग, सामान्य, प्रतिभाशाली यानी सभी बच्चों को नियमित स्कूल में शिक्षा दी जाती है, यानी एक साथ बैठा के उन्हें शिक्षा दी जाती है, यही क्या कहलाता है, समावेशी शिक्षा कहलाता है। समावेशी शिक्षा, अगला पॉइंट हम जान लेते हैं समावेशी शिक्षा के बारे में। तो समावेशी शिक्षा वह शिक्षा होती है जिसके अंतर्गत विशेष क्षमता वाले बालकों को सामान्य बालकों के साथ ही विद्यालय में एक ही कक्षा में यानी एक साथ शिक्षा प्रदान की जाए। यानी समावेशी शिक्षा में क्या किया जाता है, सभी बालकों को, चाहे मंद बुद्धि हो, चाहे तेज हो, चाहे दिव्यांग हो, चाहे जैसा भी बच्चा हो, सबको एक साथ बिठा के शिक्षा दी जाती है, यही समा समावेशी शिक्षा कहलाती है। समावेशी शिक्षा का एक फार्मूला यहाँ पे देख लेते हैं, यानी समावेशी शिक्षा is equal to क्या होता है, समावेशी शिक्षा is equal to विशिष्ट बालक प्लस सामान्य बालक। यानी विशिष्ट बालक में आपके दिव्यांग, मंद बुद्धि और प्रतिभाशाली सभी बच्चे विशिष्ट बालक में आते हैं, सामान्य बालक में सामान्य बालक आते हैं। अब यहाँ पे देख लेते हैं एनसीईआरटी के अनुसार यानी समावेशी शिक्षा क्या होती है। तो एनसीईआरटी के अनुसार यानी धर्म, जाति, लिंग, समाज, परिवार आदि के आधार पर बिना भेदभाव के एक ही विद्यालय में शिक्षा देना समावेशी शिक्षा कहलाता है। दोस्तों, कैसा लग रहा हमारा वीडियो हमें कमेंट करके बताएं और अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। फिर यहाँ पे समावेशी शिक्षा की आवश्यकता के बारे में थोड़ा बहुत जान लेते हैं। आप इतना पढ़ लेंगे, इससे आप समावेशी से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आएंगे वो कर लेंगे।
तो चलिए हम यहाँ पे समावेशी शिक्षा की आवश्यकता के बारे में बात करेंगे। तो समावेशी शिक्षा जो होती है, शिक्षा व्यवस्था के माध्यम से समावेशी शिक्षा बालकों के लिए कैसा अवसर प्रदान करती है, इस बारे में इसका महत्व होता है। फिर यहाँ पे हम देखते हैं कि जिसमें अपंग बालकों को सामान्य बालकों के साथ मानसिक रूप से प्रगति प्राप्त करने का अवसर मिलता है। क्या होता है इसमें, क्या होता है, अपंग बालकों को सामान्य बालकों के साथ मानसिक रूप से प्रगति करने का अवसर मिलता है। और फिर क्या होता है, इसमें सामान्य और दिव्यांग बालक दोनों को एक ही साथ सामान्य रूप से शिक्षा ग्रहण कराई जाती है। फिर आता है जिसमें उन दोनों के बीच प्राकृतिक वातावरण क्या होता है, निर्माण होता है, यानी सामान्य और दिव्यांग दोनों बच्चों के बीच में प्राकृतिक वातावरण का निर्माण होता है, जिसमें बालकों में एकता और भाईचारा और समानता की भावना उत्पन्न होती है। ठीक है, ये नहीं कि दिव्यांग बालक है तो हम उसके साथ नहीं पढ़ेंगे या विशिष्ट बालक है तो उसके साथ हम नहीं पढ़ेंगे। अरे भैया, भाईचारा की भावना उत्पन्न करना है। फिर सामान्य बालक और विशिष्ट बालक एक साथ शिक्षा ग्रहण करते, वहाँ शिक्षा में भी कम खर्चा होता है, यानी कि जब एक साथ शिक्षा ग्रहण करेंगे तो वहाँ पे शिक्षा में भी खर्च, खर्च कम आएगा। फिर यहाँ पे हम लास्ट पॉइंट जान लेते हैं, नोट, समावेशी शिक्षा वह शिक्षा होती है जहाँ लघु समाज का निर्माण होता है, क्योंकि हर तरह के बालक एक ही साथ शिक्षा ग्रहण करते हैं, जिसके कारण नैतिकता की भावना, प्रेम की भावना, सहानुभूति आदि की भावना का विकास होता है। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लग रहा है हमें कमेंट करके बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ। N C F R T new education new education policy जो आपके बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनको हम उसकी थ्योरी लाएंगे। तो चलिए बाय बाय।